नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक और खास जानकरी आप लोगों के लिए लेकर एक बार फिर से हाजिरें दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे खीरे के छिलकों के फाइदों के बारे में जी यां दोस्तों आपको जानकर हेरानी होगी कि खीरा ही नहीं इसका छिलका भी हमारे स्वास्ति के लिए इतना ज़्यादा पोश्टिक और इतना ज़्यादा स्वास्ति वर्दक होता है कि आपने आज से पेले नहीं सुनाओगा जी यां दोस्तों इसमें घुलनशिल फाइबर पाये जाते हैं ये पेट के केंसर का प्रकरतिक इलाज भी माना जाता है जी यां दोस्तों खीरे का छिलका अग घुलनशिल फाइबर से भरपूर होता है ये फाइबर आपके पाचन तंतर के लिए बहुत अच्छा माना जाता ह यह कबज की समस्या को दूर करता है और इसके सेवन से आपके पेट नियमित रूप से साप रहता है दोस्तो एक स्वस्त आहार के लिए महिलाओं को नियमित रूप से 25 ग्राम फाइबर और पूरुशों को 38 ग्राम फाइबर की आवशकता होती है और छिलके समेत खीरा खाना आ यह मददगार होता है जो शरीर में स्वस्त हड्डियों के रक रकाओ, सेल के विकास और रक्त के थक्कों को बनने से रोकने में एक महत्वपूर्ण भूमी का निबाता है दोस्तो खीरे के मुकाबले छिलके में विटामीन के बहुत अधिक मात्रा में पाये जाता है छिलके समेत खीरे के बावल में लगबग 59 माइक्रो ग्राम विटामीन के होता है जबकि छिले हुए खीरे में इसकी मात्रा मात्र 9 माइक्रो ग्राम होती है इस प्रिकार विटामीन के के इसमें सम्मिलित होने से यह हमारे लिए काफी ज़्यादा स्वास्त वर्दक चीज बन जाती दोस्तो, भूग लगने पर खीरा खाने से आपको वजन कम करने में मदद मिलती है क्योंकि इसमें कैलरी की मातरा प्राकरटिक रूप से कम होती है, चिलके समेट खीरा खाना तो और भी ज़्यादा फाइदे मन्द होता है इसके एक सलाइस में केवल एक केलरी होती है भूग लगने पर अगर आप खीरे से तयार सलाद बना कर खाएंगे तो तीन दिन में लगबग दो किलो वजन तक आप घटा सकते हैं जी यां दोस्तो है ना एक कमाल की बात इसके लावब दोस्तो चिलके समेट खीरा खाने से आपकी कंजोर होती हुई नजरे भी ठीक होने लगती हैं क्योंकि खीरे का चिलका बीटा के रोटिन विटामिन A के प्रकार का चीपा हुआ स्त्रोत होता है बीटा के रोटिन आखो के स्वास्त और ड्रश्टी के लिए बहुती अच्छा वाना जाता है हाला कि विटामिन A कई प्रकार की चीजों में पाए जाता है लेकिन बीटा के रोटिन खीरे के चिलके में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है दोस्तों खीरे के चिलके को निकाल कर आप उसे सुखा ले उसे अच्छे से पीस कर उसमें निब्बू की कुछ बूंद बिला ले अब एक कटोरे में इस पेश्ट को डाले और उसमें एलोवेरा जेल मिला ले एलोवेरा की जगे ठोड़ असान गेहूं का आटा भी आप मिला सकते हैं उसके बाद इस पेश्ट को अपनी तोचा पर लगाएं इससे तोचा में ताजगी बनी रहेगी दोस्तों बात करें इसके अगले फायदे की तो ये एंटी ओक्सिडेंट से भरबूर होता है जी हां दोस्तों खीरे के छिलके में एंटी ओक्सिडेंट जिसे की बीटा के रोटीन, ए के रोटीन, जी कसान थीन और लिूटीन बहुत अच्छी मातरा में पाये जाते हैं ये तत्व मुक्त करणों के खिलाब लड़कर उम्र बढ़ने और अन्य संबंदित बीमारियों को दूर करने में काफी ज़्यादा हेलफुल साबित होते हैं दोस्तों त्वचा को विभिन्द तरे की समस्याओं से राहत दिलाने में ये काफी मददगार होते हैं जैसे की टैनिंग, संबर्ण, रेशेस, आधी रोजाना छिलके समेट खीरा खाने से रूकी तवचा में नमील ओटाती है इसलिए ये नेचरल मोश्ची राइजर का भी काम करता है ये तवचा से तेल के निकलने के प्रक्रिया को कम करके मुहसों के निकलना कम कर देता है तो दोस्तों देखा आपने केवल एक खीरा और उससे भी ज़्यादा उसका एक छिलका, कितने ज़्यादा स्वास्त वर्दक फाइदे इसमें छुपे हुए होते हैं हमारे स्वास्त के लिए आसे, फिरवचा हमारी आँखों के लिए हो, हमारी तुचा के लिए हो या मोटा करें शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रू दमाएं वीडियो देखने के लिए और अपना कीम्ती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद